सो गाइज अभी जो है अभी एक लास्ट टाइम हमने एक वीडियो बनाया था जिसमें आपको इस मॉड्यूल को और इस मॉड्यूल को दोनों को कंपैरिजन करके दिखाया था, लेकिन वहीं आपने जो है कमेंट किए कि भाई आपने जो इसमें सेट वाला प्रोसेस बताया वो हमें समझ में नहीं आया है। और काफ़ी सारे भाई यहाँ पे ये कमेंट कर रहे हैं कि भाई आप जो है इसको एक प्रॉपरली एक और दोबारा से एक वीडियो बना दो जिसमें हम जो है यहाँ पे बारह वोल्ट की बैटरी को यहाँ पे चार्ज करेंगे। काफ़ी सारे भाई की डिमांड रहती है बारह वोल्ट की बैटरी है अगर हमारे पास या फिर बनाई हुई है, जैसे आप मान लीजिए आपने जो है इसको सीरीज में जोड़ा हुआ है और यहाँ पे इसकी जो वोल्टेज है वो बारह पॉइंट कुछ समथिंग वोल्ट बनती है, ठीक है। और अब आप जो है इन तीनों बैटरी को इस एक सिंगल मॉड्यूल से चार्ज करना चाह रहे हैं तो ये पॉसिबल हो सकता है, लेकिन यहाँ पे आपको जो है एक छोटा सा यहाँ पे प्रोसेस करना पड़ेगा। पीछे की साइड में आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि यहाँ पे आप जो है पांच वोल्ट से लेके आप इसमें पंद्रह वोल्ट तक दे सकते हैं, ठीक है। आपको वो किस तरीके से देनी है बस वो आपको मैं जो है इस वीडियो में यही आपको मैं समझाने वाला हूं। अब आप देख लीजिए यहाँ पे जैसे आपको यहाँ पे जो है एक सिंगल बैटरी चार्ज करनी है गाइज, आपको भी वोल्टेज उसी तरीके से देनी है जिस तरीके से आपकी आगे बैटरी लगी हुई है। ऐसा नहीं करना है आपको, जैसे आप मान लीजिए मैं बताता हूँ आपको, जैसे आपके पास एक बैटरी है और अब आपको जो है एक बैटरी है तो आप एक बैटरी को चार्ज करने के लिए यहाँ पे मैक्सिमम जो वोल्टेज होने चाहिए आपके वो होने चाहिए यहाँ पे आपके पाँच वोल्ट, ठीक है। आप जो है इसमें पाँच वोल्ट दे सकते हैं। अब आप ऐसा ना करें इसमें कि आप जो है इसमें बारह वोल्ट प्रोवाइड कर दें, कोई भी बेनिफिट नहीं होगा उसका, ठीक है। और दूसरा यहाँ पे मॉड्यूल भी हीट होना स्टार्ट हो जाएगा। तो आपको सबसे पहले तो यही काम करना है कि आपको अगर एक सिंगल बैटरी चार्ज करनी है तो आप इसको डायरेक्टली कनेक्ट करो और यहाँ पे जो है आप अपनी जो सप्लाई कनेक्ट करोगे वो यहाँ पे जो है एक एम्पियर की रहनी चाहिए, ठीक है। मतलब यहाँ पे पांच वोल्ट एक एम, एम, एक एम्पियर का अडेप्टर जो है आपका इजीली चल जाएगा। आप इसमें दो एम्पियर या तीन एम्पियर तक का ना लगाएं, ठीक है। सो यहाँ पे जो है आप इजीली इससे जो है चार्ज भी कर पाएंगे इसको। और दूसरी बात यहाँ पे जो है आपका जो मॉड्यूल है वो हीट भी नहीं होगा। अभी पिछली वीडियो में कमेंट आया था कि भाई मेरा मॉड्यूल जो है बहुत ज़्यादा हीट हो रहा है, तो भाई आप जो है ना या तो आप उसमें आगे में जो बैटरी कनेक्ट कर रहे हैं उसके एम्पियर कम है, ठीक है, और आप पीछे जो अडेप्टर लगा रहे हैं उसके अडेप्टर के जो एम्पियर हैं वो ज़्यादा हैं। तो बेसिकली उससे क्या होता है कि बैटरी एक तो बहुत जल्दी फास्ट चार्जिंग होती है और दूसरी बात यहाँ पे जो है आपको ये जो मॉड्यूल है वो भी हीट होता है यहाँ पे। तो आपको जो है ये ध्यान रखना है जब भी आप आगे जैसे आपने दो हज़ार एम एच की बैटरी कनेक्ट की है तो आप इसमें एक एम्पियर का मतलब अपना जो है करंट प्रोवाइड कर सकते हैं और वोल्टेज आपकी यहाँ पे पाँच वोल्ट होनी चाहिए। अब दूसरी बात यहाँ पे जो है अब आप वहीं आप ये बोलेंगे कि अब हमें जो है यहाँ पे तीन बैटरी यहाँ पे जो है हमें लगानी है, मतलब यहाँ पे बारह वोल्ट हमें यहाँ पे बना लेनी है। चलो मैं एक बार जो है बारह वोल्ट भी इसमें कर लेता हूँ। तो मैं जो है यहाँ पे इस तरह का एक होल्डर यूज करूंगा जिसमें मैं जो है यहाँ पे इसको लगा के डायरेक्टली यहाँ पे जो है हमारी सीरीज में यहाँ सारी बैटरी कनेक्ट हो जाएंगी और अपना जो है यहाँ से हमारा बारह वोल्ट तैयार हो जाएगा। तो चलो मैं एक बार इसको जल्दी से यहाँ पे जो है इसमें बैटरी को ऐड कर देता हूँ।
मैंने जो है अभी यहाँ पे तीनों में जो है बैटरी लगा दी है और अभी यहाँ पे जो है हमें यहाँ पे 12 वोल्ट यहाँ पे देखने के लिए मिलने वाली है, क्योंकि यहाँ पे जो एक बैटरी हमारी 3.7 वोल्ट की है और अगर ये फुल चार्ज होगी तो यहाँ पे मतलब 12 पॉइंट कुछ वोल्ट आपको जो है यहाँ पे ये मिलने वाले, लेकिन अगर ये कम चार्ज होगी तो आपको पूरे वोल्टेज इसमें देखने के लिए नहीं मिलेंगे। तो एक बार मैं मल्टीमीटर में चेक कर लेता हूँ जल्दी से लगा के कि इसमें अभी जो वोल्टेज है वो हमें कितनी मिल रही है। तो यहाँ पे अभी जो हमें वोल्टेज मिल रही है इसमें वो एक मिनट एक मिनट, अभी ये जो है शायद आई थिंक सेट नहीं है, एक बार मैं इसको सेट कर लेता हूँ इसमें, तो देन उसके बाद एक बार चेक करता हूँ फिर से। सो, यहाँ पे एक मिनट, सो, यहाँ पे जो है अभी हमें 11 पॉइंट कुछ वोल्टेज अभी हमें शो कर रही है और अभी जो बैटरी हमारी ये एक तरीके से फुल चार्ज नहीं है, लेकिन ये एक तरीके से 12 वोल्ट की बैटरी हमारी बन गई है, ठीक है। और अभी आप जो है इसमें इसको अगर चार्ज करना चाह रहे हैं इस मॉड्यूल से तो डायरेक्टली आपको जो है ये डायरेक्ट नहीं लगाना है। यहाँ पे आपको जो है इसमें क्या करना है, ये जो आपका सेट का बटन है इसको यहाँ पे शॉर्ट करना है। शॉर्ट करने के बाद आपकी जो है यहाँ पे ये मॉड्यूल चेंज हो जाएगा और आपकी 12 वोल्ट की बैटरी के लिए बन जाएगा। और साथ ही साथ अब आप यहाँ पे जो है इसमें यहाँ पे आपको 12 वोल्ट देनी है, ठीक है। 12 पॉइंट कुछ वोल्ट दे सकते हैं, एक एम्पेयर दो एम्पेयर का आप मॉड्यूल यूज कर सकते हैं। सो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आप इसमें डायरेक्टली यहाँ पे यहाँ पे अपना जो है वोल्टेज कनेक्ट करो। हाँ, अब आपको इसमें पाँच वोल्ट नहीं देनी है। अब काफी सारे भाई यहाँ पे ये बोलेंगे कि भाई पाँच वोल्ट नहीं दे सकते, गाइस ये बूस्टर नहीं है, ठीक है। आपको बारह वोल्ट देनी है, जिससे क्या होगा ये अपनी सप्लाई को बना के अच्छी तरीके से प्रॉपरली उसके बाद इसको पता चल जाएगा कि हाँ मुझे आगे की साइड में कितनी वोल्टेज देनी है इस शॉर्ट करने की वजह से। देन यहाँ पे आपकी जो है इसमें 12 वोल्ट की बैटरी यहाँ पे इजीली चार्ज होना स्टार्ट हो जाएगी। लेकिन अगर आप यहाँ पे इसको जो है सेट नहीं करते हैं, इसको शो अनशॉर्ट मतलब अनशॉर्ट ही रहने देते हैं, तो आपकी ये जो है पूरा 12 वोल्ट में कन्वर्ट यहाँ पे नहीं करेगा। ये यहाँ पे इसको समझेगा कि अभी हमारी एक ही सिंगल बैटरी लगी हुई है तो आपकी एक ही सिंगल बैटरी के लिए जो है इसको परफॉर्मेंस देगा। तो आपको ऐसा नहीं करना है, आपको यहाँ पे इसको जो है शॉर्ट करके अब आप जो है इसमें फिर अपनी 12 वोल्ट की बैटरी यहाँ पे चार्ज इजीली कर सकते हो। तो गाइज ये था आज का एक छोटा सा वीडियो, आई होप सो आपको यूजफुल लगा होगा। और अभी भी कोई डाउट रह गया है, हीट की प्रॉब्लम आ रही है, तो भाई देखो मैं एक ही बात बोलूंगा, अगर आपको हीट आ रही है तो इसमें जो है आप क्या करें, इसके एम्पियर कम कर दें और आपकी जो बैटरी है वो आपकी यहाँ पे जो बैटरी है जो उसको भी आप जो है कम कर दें। मतलब अगर आप तीन चार बैटरी यूज़ कर रहे हैं एक साथ तो आप जो है उसमें फिर दो बैटरी यूज़ करना स्टार्ट कर दें, देखने के लिए कि हाँ हीट होता है फिर भी या फिर नहीं होता है। अगर नहीं होता है तो फिर दो दो बैटरी चार्ज कर लो यार, और अगर हीट होता है फिर भी तो आप जो है ऐसा करो कि इसके जो एम्पियर है, अपने अडप्टर के जो एम्पियर है वो कम करके इसमें लगा दो। कोई नहीं, लेट चार्ज होगी आपकी बैटरी, लेकिन बैटरी बढ़िया तरीके से प्रॉपरली चार्ज हो जाएगी, ठीक है।
और ये जो है यहाँ पे हीट होता है, ये कोयल ही हीट होती है, इसमें जो कोयल लगी हुई है, ठीक है। तो I hope so आपको वीडियो जो है काफ़ी यूजफुल लगी है। अभी भी कोई डाउट रह गया है, कोई सवाल है तो मुझे आप कमेंट करके बता बता सकते हैं। बड़ी बैटरी चार्ज करनी है 6000mah की, वो भी हमने पिछली वीडियो में बताई है, तो जिस भी भाई ने नहीं देखी है तो आप आई बटन पे क्लिक करके वीडियो चेकआउट कर सकते हो। वहां नहीं मिलती है तो चैनल पे जाके तो जरूर से मिल जाएगी, तो जाओ जाके एक बार चेकआउट जरूर से करना।